तो दोस्तों, आज बात करते हैं, इंडिया में लॉंच हुए दू लेटेस्ट 5G डवाइस के हाडवेर के बारे में, यानि कि MI10i वर्स है, Reno5 Pro के हाडवेर के बारे में, इन दोना डवाइस में किस डवाइस का हाडवेर, किस कंडिशन में कैसा प्रफर्म करता है, और एक दूसरे के कंपेरिजन में, ये कितना प्वाइर की बात करना, तो Reno5 Pro में आपको मिलता है, MediaTek का MT6889Z प्रोसेसर, वहीं, MI10i में आपको मिलता है, Snapdragon 750G प्रोसेसर, अब Reno5 Pro में केवल आपको 8GB RAM, 108GB, internal memory के साथ आता है, तो वह यहां पर यूज़ की जा गया है, बाकी का, अगर MI10i की बात करना है, तो इस वीडियो में ने यूज़ किया है, MI10i का 6GB RAM, 128GB, internal memory वाला वर्ज़ा, दोनों ही device पर रन करने जा रहा है, यहां N2D Benchmark का एफ्लिकेशन, दोनों device के जो स्कोर्स होंगे, उनको compare करेंगे, और देखेंगे किस device का hardware, किस condition में कैसा perform करता है, तो चलिए, टेस्ट करते हैं, शुरू, तो दोस्तो टेस्ट हो चुका है, फिर्निस स्कोर्स है, आपकी आखों के सामने, अब यहां सबसे पहले का टूटल पर नजर डाला है, तो रेनो 5 प्रो का टूटल, MI10i से जादा है, MI10i का टूटल की बात करना, तो यहां MI10i का टूटल है, 321063, वही रेनो 5 प्रो का है, 462688, यानि कि बहुत बड़ा डिफरेंस यहां पर आपको देखने को मिलेगा, ओवर ओल परफॉमेंस में, अब जड़ा एक्सपेंड करते हैं, इन स्कोर्स को, तो सबसे पहले नजर डालते हैं, तो MI10i का CPU स्कोर है, 111248, वही रेनो 5 प्रो का है, 124186, यानि कि यहां CPU स्कोर्स की बात करना, तो उसमें बहुत बड़ा डिफरेंस हैं देखने को मिलेगा, रेनो 5 प्रो का हर्डवेर, या कहें MT6889Z प्रोसेसर, कॉमन यूज में MI10i से बहतर हैं, प्रैक्टिकली बात करने तो MI10i भी कॉमन यूज के लिए काफी कमाल का है, वहां भी कॉमन टास्क के लिए आपको को इशू देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन अगर इन स्कोर्स पर नज़र डालें और दोनों को कंपेर करने, तो उस कंडिशन में रेनो 5 प्रो MI10i से बहतर है, बाकि का ये एक वीडियो है, जो N2-2 बेंच मार्ट टेस्ट करते समय, UI वाले पार्ट में रिकॉर्ड किया गया है, और यहां पर अगर दोनों को आपस में देखें, तो जहां रेनो 5 प्रो पर आपको एकदम स्मूद स्ट्रोलिंग की परफोर्मेंस देखने को मिलती है, वहीं रेनो 5 प्रो थोड़ा सा लेक देखने को मिलता है, लेकिन मैं आपको पहले ही बोल चुका हूँ, अब बात करते हैं, जीप्यू स्कोर्स यानि की गेमिंग प्रफोर्मेंस की, तो एमई टैनाई का स्कोर है 75354, वहीं रेनो 5 प्रो का स्कोर है 128362, यानि की यहां दुगने से भी ज़्यादा फरक आपको देखने को मिलेगा, रेनो 5 प्रो गेमिंग प्रफोर्मेंस में इन इस कोर्स के मताविक, कम्प्लेटली MI10i से बहतर है, अब यहां पर यह एक वीडियो भी देख लेते हैं, जो की दौनों ही डवाइसे के GPU वाले पार्ट, यानि की गेमिंग प्रफोर्मेंस से रिकॉर्ड की गई है, मिल सकते हैं, बाकी का यह एक और वीडियो है, हम कह सकते हैं, हाई-end गेमिंग का वीडियो, रेनो 5 प्रो पर भी यहां minor lag देखने को मिलेंगे, हाई-end गेमिंग में, लेकिन अगर इन दोनों को आपस में compare कर रहे हैं, तो यहाँ MI 10i पर और भी ज़्यादा lag देखने को मिलते हैं, ओवरॉल गेमिंग प्रफोर्मेंस में 100% और practically और उन इसकोर्स के मताबिक, रेनो 5 प्रो MI 10i से बहतर है, अब बात करते हैं, मेमोरी स्कोर्स यानि की RAM और रोम स्कोर्स की, नहीं मिलेगा, दौनों ही डवासें काफी कमाल का प्रफोर्म करते हैं, और दौनों ही लगवग सेम भी हैं, तो यहीं ता मेरा रेनो 5 प्रो और MI 10i के भी स्पीड टेस्ट, अगर common use की बात करें और multitasking की बात करें, तो वहाँ दौनों ही लगवग सेम प्रफोर्म करते हैं, हाला कि common use में भी रेनो 5 प्रो MI 10i से बहतर है, बट यहाँ पर इतना बड़ा issue नहीं है, लेकिन अगर gaming performance की बात करें, तो वहाँ रेनो 5 प्रो completely MI 10i से बहतर है, देही अप्लोड पर में तब तके लिए गुट बाई, आपका दिन शुभो.